राम राम प्यारे साथियों, मैं सुनील चौकंद आप सभी का स्वागत करता हूं भाई आज की एक और नई वीडियो के साथ अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। और इस नई वीडियो के अंदर बात करेंगे भाई HSSC CET Group C और D की जो भर्तियां थी उन भर्तियों के बारे में भाई। जो ग्रुप डी है आप लोगों का, इसका पोर्टल है वो कब तक अपडेट होने की संभावना है भाई, यानी कि इन चीज़ों के बारे में। और जो ग्रुप सी है उसका रिजल्ट कब तक आएगा भाई, इन चीज़ों के बारे में कल चंडीगढ़ में मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग के अंदर क्या कुछ हल निकल कर आप लोगों के लिए सामने आया है वो आप लोगों को इसी वीडियो के माध्यम से बताने का काम करेंगे प्यारे साथियों। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना भाई और अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने का काम करना, ताकि आप लोगों को प्रत्येक प्रकार की वैकेंसियाँ हैं उन वैकेंसियों के बारे में आप लोगों को ए टू जेड चीज़ों की नॉलेज है वो मिल सके भाई। अब दिखाएंगे आप लोगों को जो चंडीगढ़ के अंदर कल क्या कुछ हुआ भाई उन चीज़ों के बारे में, और जो सीएम साहब हैं उन्होंने क्या बताया भाई। कल आप देख सकते हैं प्यारे साथियों भाई, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भाई सभी को पता है कल लाइव आए थे और वहां से यही बात बोली थी कि पहले ग्रुप सी की भर्ती होंगी भाई, उसके बाद ग्रुप डी की जो पद है या जो भर्ती है उसको पूरा करने का काम किया जाएगा भाई। नौकरी की जो लाइन में युवा हैं उन युवाओं को मेरिट मिशन के आधार पर भाई प्रदेश सरकार या खट्टर सरकार भर्ती करने का फोकस है, तो यानी कि जो मेरिट के अंदर आएंगे उन बच्चों को नौकरी देने का काम किया जाएगा। और जब सीएम साहब लाइव आए थे उस समय अफसरों से मीटिंग करने के बाद ही लाइव आए थे, ऐसे नहीं कि भाई हवा के अंदर तीर मार देते हैं, कुछ बोल देते हैं कि भाई खट्टर साहब को नहीं पता कि कब क्या होगा। यानी कि जो खट्टर साहब हैं इन्होंने ए टू जेड चीज़ों का पता होता है कि भाई जब अफसरों के साथ मीटिंग होती है तभी आकर आप लोगों की भर्तियों के बारे में जानकारी देने का काम करते हैं भाई। और पहले आप लोगों की जो ग्रुप सी है भाई, इसके लगभग 8 से 9 ऐसे ग्रुप होंगे जिनका रिजल्ट निकाला जाएगा भाई। बाकी ग्रुपों का तो एग्जाम ही नहीं हुआ है और उनका रिजल्ट नहीं निकाला जाएगा। जो ग्रुप होंगे भाई उनके अंदर 4 गुना से भी कम जनसंख्या है या जो संख्या है ऐसे ग्रुप हैं उनका ही रिजल्ट निकाला जाएगा। मान के चलो लगभग भाई 2 से 3 हज़ार पदों के ऊपर जो आप लोगों की ग्रुप सी की भर्तियां हैं उन भर्तियों को पूरा किया जाएगा भाई। बस यही थी कि जो ग्रुप सी है वहाँ पर ज़्यादा पद नहीं होंगे, यानी कि ग्रुप सी के अंदर 3 से 4 हज़ार पदों वाली भर्तियां हैं जो, जो छोटे छोटे ग्रुप हैं भाई उनकी भर्तियां पहले करने का काम किया जाएगा भाई। उसके बाद ग्रुप डी है आप लोगों का भाई, ग्रुप डी के जो 13,000 कुछ पद हैं आप लोगों के लिए, जो 13,657 या 56 जो भी पद हैं आप लोगों के भाई, इनका जो डाटा है यानी कि जो ग्रुप डी है और उसका जो डाटा है, मान के चलो जितने भी डिपार्टमेंट है भाई, मान के चलो 40 डिपार्टमेंट है या 50 डिपार्टमेंट है, जितने भी डिपार्टमेंट है भाई, उन डिपार्टमेंट के अंदर अभी ये नहीं पता लगा कि भाई किस डिपार्टमेंट के अंदर कितने पद खाली हैं। जैसे ही पूरी की पूरी प्रक्रिया है HSSC के पास पहुंचेगी उसी टाइम आप लोगों के लिए ग्रुप डी का जो पोर्टल होगा भाई आप लोगों के लिए खोलने का काम किया जाएगा। और आप लोगों को ये बता दिया जाएगा कि भाई जैसे बेलदार के अंदर इतने पद खाली हैं, चपड़ासी के इतने पद खाली हैं, माली के इतने पद खाली हैं, कुक के इतने पद खाली हैं। यानी कि आप लोगों को टोटल ए टू जेड चीज़ होंगी वो पोर्टल के माध्यम से बताने का काम किया जाएगा। और इन्हीं चीज़ों के बारे में कल भाई जो मुख्य सचिव हैं हरियाणा के संजीव कौशल, अफसरों के साथ मीटिंग की थी और इस मीटिंग के बाद यही निर्णय आया था कि जैसे ही ग्रुप डी के पदों का पूरी की पूरी डिटेल HSSC आयोग के पास पहुंचेगी, वैसे ही आप लोगों के लिए ग्रुप डी का पोर्टल होगा, उसको ओपन करने का काम किया जाएगा। प्यारे साथियों, ये बात यहाँ पर बोलने का काम किया गया है कि जो ग्रुप डी के पद हैं वो पूरी तरह अपडेट नहीं है, इसलिए मुख्य सचिव संजीव कौशल ने अलग अलग विभागों के अधिकारियों को जिलों में कार्यरत ग्रुप डी के रिक्त पदों की संख्या को तीन दिन के अंदर पोर्टल पर अपलोड करने के निर्देश दिए हैं भाई। यानी कि तीन दिनों के अंदर अंदर ये काम करना है और जैसे ही ये काम पूरा हो जाएगा उसके बाद आप लोगों के लिए पोर्टल को ओपन करने का काम किया जाएगा। और जो ये अधिकारी थे, जो डीसी थे, जो ज़िले के भाई जहां पर ये डिपार्टमेंट है, उनके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की गई थी, उसके माध्यम से निर्देश दिए गए हैं और जल्द से जल्द आप लोगों के लिए भाई जो अपलोड पोर्टल होगा उसको अपलोड करने का काम किया जाएगा। पाँच सौ पद भी शामिल हैं भाई इसके अंदर, विभिन्न विभागों, बोर्डों और निगमों के जो पाँच सौ पद हैं वो भी शामिल हैं। इसके लिए विभागों द्वारा आयोग को मांग पत्र भेजा गया है। कर्मचारी कॉमन कैडर रहेगा, उन्होंने विभिन्न विभागों और जिलों में लगाया जाएगा भाई। ये चीज़ें थी प्यारे साथियों जो कल मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग के आधार पर यही निर्णय आया कि भाई तीन दिन के अंदर अंदर आप लोगों के लिए जो ग्रुप डी है उनके पदों को पोर्टल के ऊपर अपलोड किया जाए। उसके बाद आप लोगों के लिए जो पोर्टल होगा ग्रुप सी और डी का भाई उसको ओपन करने का काम किया जाएगा। और पहले ग्रुप सी की भर्ती होगी और जो हरियाणा पुलिस है भाई उसकी भर्ती के अंदर ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आने वाले पाँच से सात दिनों के अंदर भाई जो फरवरी की सात से आठ तारीख होगी वहाँ तक आप लोगों के लिए नोटिफिकेशन को जारी करने का काम किया जाएगा। प्यारे साथियों, ऐसी तमाम अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल और यूट्यूब चैनल को जरूर ज्वाइन और सब्सक्राइब करने का काम करना। Thank you प्यारे साथियों।